दोस्तों आप सभी लोगों का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग Class-11th का Exercise-21B का क्वेश्चन नंबर 10 से करने जा रहे हैं। पिछले वीडियो में दोस्तों हम क्वेश्चन नंबर 9 तक देख रही थी, यदि आप लोग नहीं देखे हो तो आप लोग से रिक्वेस्ट है कि पहले इस वीडियो को जाकर देखिएगा, तब आप लोगों को अच्छा से समझ में आएगा। इसमें कह रहा है कि find the equation of the circle which passes through the points 1 comma 3 and 2 comma minus 1 and has its centre on the line two x plus y minus four equal to zero. दोस्तों देखिए ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि एक सर्कल है जो दो पॉइंट यानी कि वन कॉमा थ्री और टू कॉमा माइनस वन से पास करता है। रेंडमली हमने एक सर्कल बना लिए हैं, एक पॉइंट ले लिए हैं ए वन कॉमा थ्री और बी ले लिए हैं टू कॉमा माइनस वन। अब कह रहा है कि हैज इट्स सेंटर, इसका सेंटर कह रहा है कि has its centre on the line इतना, सेंटर कह रहा है कि इस लाइन पे है, तो हम लोग लाइन को पास कराए और उसी पे हम लोग क्या किया सेंटर रखे। ओके, सेंटर कह रहा है कि इस लाइन से सेंटर जो है इस लाइन पे है। ओके, तो दोस्तों देखिए सेंटर कह रहा है कि इस लाइन पे, इसका मतलब है कि सेंटर का कोऑर्डिनेट क्या होता है एच कॉमा के, ये एच कॉमा के इस इक्वेशन को सेटिस्फाइड करेगा। ओके, क्योंकि सेंटर कह रहा है इस लाइन पे है। ओके, यहाँ लिखेंगे given, given centre on the line two x plus y minus four equal to zero, therefore centre जिसका कोऑर्डिनेट है h comma k must be satisfy the equation two x plus y minus four equal to zero. Okay, इसका मतलब क्या हो गया कि x के जगह पे h और y के जगह पे k का क्या करेंगे, इसमें पुट करेंगे, तो ये हो जाएगा two into h plus y के जगह पे k minus four equal to zero. तो ये हो जाएगा two h plus k minus four equal to zero. आगे देखिए तो हो जाएगा two h plus k equal to four, ये हो गया इक्वेशन 1। आगे देखिए, अब तो देखिए यहाँ से हम लोग ओ से बी को मिला देते हैं और ओ से ए के मिला देते हैं। ये क्या हो गया, ये रेडियस हो गया, और रेडियस आपस में क्या होता है, इक्वल होता है। तो यहाँ पे लिखेंगे कि since O A equal to O B, तो यहाँ से हम लोग O A equal to O B करेंगे तो यहाँ से हम लोगों को एक इक्वेशन आ जाएगा एच और के के टर्म में। दोनों इक्वेशन को हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो एच और के का वैल्यू आ जाएगा, और यहाँ से हम लोग रेडियस फाइंड कर लेंगे, उसके बाद हम लोग इक्वेशन हम लोग फाइंड कर सकते हैं सर्कल का। तो देखिए O A equal to O B, तो देखिए ओ ए के लिए क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा x one y one, A हो जाएगा एक्स टू वाई टू। तो देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा वन माइनस एच का होल स्क्वायर डिस्टेंस फॉर्मूला यूज कर रहे हैं तो वन माइनस एच, एच देखिए x two minus x one, x one positive है या ब्रैकेट देने की कोई आवश्यकता नहीं है, plus y two minus y one यानी कि थ्री माइनस के का होल स्क्वायर इक्वल टू, अब देखिए ओ बी के लिए एक्स वन वाई वन और ये एक्स टू वाई टू हो जाएगा। देखिए ये x one y one x two y two, तो ये टू माइनस एच का whole square, two minus h का होल स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा माइनस वन माइनस के का होल स्क्वायर। ओके, आगे देखिए ये हो जाएगा हम लोगों को ए माइनस बी का होल स्क्वायर कीजिए तो A square plus B square minus two A B करें तो minus two H plus A square nine plus B square यानी कि K square minus two A B करेंगे तो हो जाएगा सिक्स के इक्वल टू, यहाँ पे देखिए ये हो जाएगा टू माइनस एच का होल स्क्वायर, नेक्स्ट स्टेप में इसको हम सॉल्व करेंगे, प्लस यहाँ पे देखिए माइनस और यहाँ भी है माइनस, यहाँ से हम माइनस कॉमन ले लेंगे, ये हो जाएगा ये वन और ये हो जाएगा प्लस के का whole square. Okay, next step इसको हम स्क्वायर को ओपन करते हैं। देखिए देखिए वन और प्लस नाइन हो जाएगा टेन हो जाएगा, plus h square minus two H, देखिए one plus nine ten, h square minus two H, ये हो जाएगा plus K square minus six K equal to, देखिए A minus B whole square A square plus B square minus two B करें तो हो जाएगा माइनस टू टू जा फोर एच। देखिए यहाँ पे ये हो जाएगा प्लस, देखिए माइनस का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा माइनस का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा ए प्लस बी का whole square, A square plus B square करेंगे तो के स्क्वायर और प्लस टू ए बी करेंगे तो टू इंटू वन इंटू के हो जाएगा टू के। आगे देखिए तो हो जाएगा रूट अंडर, ये हो जाएगा ten plus h square minus two H plus K square minus six K equal to, देखिए फोर और प्लस वन हो जाएगा five plus h square minus four H, ये हो जाएगा plus K square plus two K. अब देखिए यहाँ पे, यहाँ भी रूट में है और यहाँ भी रूट में है, तो हम लोग स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देंगे, लिखेंगे squaring both side we get, देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हम लोगों को रूट अंडर कि ten plus h square minus two H plus K square minus six K का होल स्क्वायर इक्वल टू ये हो जाएगा five plus h square minus four H plus K square plus two K root under का होल स्क्वायर। देखिए स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा, यहाँ भी स्क्वायर से रूट कैंसिल हो जाएगा। आगे देखिए तो हो जाएगा ten plus h square minus two h plus k square minus six k equal to five plus h square minus four h plus k square plus two k. देखिए यहाँ पे एच स्क्वायर सेम साइन है, यहाँ पे यहाँ पे देखिए एच स्क्वायर सेम साइन है, के स्क्वायर के स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। आगे देखिए ये हो जाएगा हम लोग को ten minus two h minus six k equal to minus four h plus two k plus five. Okay, आगे देखिए अब हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे, देखिए सारा पार्ट को इधर लाते हैं तो ये हो जाएगा ten minus two h minus six k minus four h को इधर लाएंगे तो हो जाएगा plus four h plus two को लेफ्ट में लाएंगे तो minus two k minus five equal to zero. अब देखिए यहाँ पे तो ये फोर एच में से टू एच जाएगा तो हो जाएगा two h minus six k minus two k तो हो जाएगा माइनस एट के। ओके, अब देखिए यहाँ पे टेन और टेन में से फाइव जाएगा तो हो जाएगा plus five equal to zero. Okay, आगे देखिए तो देखिए ये हो जाएगा हम लोगों को ये two h minus eight k equal to minus five, ये इक्वेशन टू। अब दोनों इक्वेशन को हम लोग सॉल्व कर लेंगे। देखिए इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को हम लोग सॉल्व करेंगे। देखिए इक्वेशन वन में क्या है टू एच, देखिए यहाँ पे इक्वेशन वन में हम लोग two h plus k equal to four और यहाँ भी देखिए टू एच यहाँ पे इक्वल है, तो सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू एच टू एच यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। देखिए यहाँ पे लिखेंगे on solving equation one and two, on solving equation one and two we get, देखिए नेक्स्ट में क्या रिजल्ट आता है। अब देखिए यहाँ पे हम दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे वन एंड टू को, तो यहाँ से एच और के का वैल्यू आ जाएगा। सब्ट्रैक्ट कीजिए यहाँ पे, ये प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा प्लस हो जाएगा, कैंसिल कीजिए इसको। तो देखिए के और प्लस एट के तो कितना हो जाएगा, नाइन के हो जाएगा इक्वल टू ये प्लस फोर फाइव और प्लस फोर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा नाइन। तो यहाँ से के का वैल्यू हो जाएगा नाइन अपॉन में नाइन, तो के का वैल्यू हो जाएगा वन। ओके, और इस वैल्यू को किसी भी इक्वेशन में पुट कर दीजिए, तो लिखेंगे put k equal to one in equation one. तो देखिए ये है two h plus k equal to है फोर, तो टू एच प्लस के के जगह पर हो गया वन इक्वल टू फोर, ये हो जाएगा टू एच इक्वल टू हो जाएगा देखिए फोर माइनस वन, तो टू एच इक्वल टू हो जाएगा थ्री, तो यहाँ से एच का वैल्यू हो जाएगा थ्री अपॉन में टू। ओके, आगे देखिए अब देखिए यहाँ पे लिखे therefore centre h comma k, तो एच कितना है three by two comma one, और देखिए के का वैल्यू कितना है वन, ठीक है। और यहाँ पे ए का कोऑर्डिनेट कितना था वन कॉमा थ्री, तो यहाँ से हम लोग रेडियस इसका फाइंड कर लें, या यहाँ पे ए रखिए या बी, दोनों से हम लोग क्या करते हैं रेडियस का वैल्यू हम लोग फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे देयरफॉर सेंटर को क्या लेट किए थे ओ, तो ओ ए, ओ ए का वैल्यू कितना हो जाएगा बताइए। देखिए O A x one y one x two y two, तो ये हो जाएगा one minus three by two का होल स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा थ्री माइनस वन का होल स्क्वायर। ओके, आगे देखिए तो हो जाएगा टू माइनस थ्री हो जाएगा माइनस वन बाई टू का होल स्क्वायर प्लस थ्री में से वन जाएगा तो हो जाएगा टू का होल स्क्वायर। आगे देखिए तो वन बाई टू का माइनस वन बाई टू का स्क्वायर करते तो हो जाएगा माइनस का स्क्वायर हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा वन बाई फोर और ये हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा फोर। ओके, आगे देखिए तो हो जाएगा root seventeen one plus four four sixteen, sixteen plus one कितना सेवनटीन बाई में फोर, तो ओ ए इक्वल टू हो जाएगा रूट अंडर सेवनटीन अपॉन में ये हो जाएगा टू। ओके, रेडियस हम लोग को मिल गया। अब यहाँ देखिए सर्कल का हम लोग इक्वेशन यहाँ से फाइंड करेंगे। अब देखिए इक्वेशन ऑफ सर्कल क्या हो जाएगा, हम लोग देखिए सेंटर भी पता है रेडियस भी पता है, तो हो जाएगा हम लोग जानते हैं सेंटर रेडियस फॉर्म क्या होता है, एक्स माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square equal to r square. अब देखिए आगे तो एक्स माइनस एच का वैल्यू कितना है थ्री अपॉइंट टू का whole square plus y minus k का वैल्यू कितना है वन का whole square equal to r, r कितना है रूट अंडर सेवनटीन बाई में टू का होल स्क्वायर। आगे देखिए ए माइनस बी का whole square a square plus b square minus two into a into b plus a square plus b square minus two a b equal to seventeen upon में फोर। आगे देखिए तो ये टू से टू यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। देखिए x square plus nine upon four minus three x plus y square plus one minus two y equal to seventeen upon four. अब देखिए तो कैसे लिखेंगे, देखिए x square plus y square minus three x minus two y और कांस्टेंट कौन कौन सा बचा nine by four plus one equal to seventeen upon four. आगे देखिए तो x square plus y square minus three x minus two y, यहाँ पे इसका एलसीएम ले लीजिए तो हो जाएगा प्लस, ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा nine plus four equal to seventeen upon four. Okay, आगे देखिए X square plus y square minus three x minus two y, देखिए प्लस ये हो जाएगा थर्टीन अपॉन फोर, इसको लेफ्ट में लाइए तो हो जाएगा minus seventeen upon four equal to zero. आगे देखिए ये हो जाएगा हम लोग x square plus y square minus three x minus two y, इसको सॉल्व कीजिए। देखिए डिनोमिनेटर सेम रहेगा तो थर्टीन में सेवनटीन जाएगा तो हो जाएगा माइनस फोर अपॉन में फोर इक्वल टू जीरो, ये कैंसिल हुआ वन। तो फाइनल इसका आंसर हो जाएगा x square plus y square minus three x minus two y minus one equal to zero. तो ये दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर हो जाएगा x square plus y square minus three x minus two y minus one equal to zero. I hope दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन आप लोगों को समझ में आ गया होगा और ये दोस्तों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। देखिए इलेवन नंबर क्वेश्चन हम लोग ये दिया गया है, कह find the equation of the circle concentric with x square plus y square minus four x minus six y minus three equal to zero and which touches the y axis. दोस्तों क्या कर रहा है कि हम लोग उस सर्कल का इक्वेशन निकालिए जो किसके कंसेंट्रिक है, x square plus y square minus four x minus six y minus three equal to zero, और सर्कल कहाँ से पास कर रहा है, क्या कर रहा है कि which touches the y axis, circle touch कर रहा है वाई एक्सिस को। देखिए इसको हम समझते हैं क्या करेंगे इसमें, तो लिखेंगे the given the circle is concentric with x square, concentric with x square plus y square minus four x minus six y minus three equal to zero. क्या कर रहा है कि सर्कल जो है किसे कंसेंट्रिक है, इसके। कंसेंट्रिक का मतलब क्या हो गया कि दोनों का सेंटर, दोनों का सेंटर क्या होना चाहिए, सेम, सेम होगा सेंटर। कंसेंट्रिक का मतलब क्या हो गया कि सेम सेंटर से अलग अलग रेडियस लेके जो हम सर्कल ड्रॉ करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, कंसेंट्रिक बोलते हैं। ओके, और इसका कंसेप्ट दोस्तों हम क्वेश्चन नंबर एट में देख लिए थे। तो इसका जो सेंटर होगा वही सेंटर हो जाएगा जो हम लोगों को सर्कल का इक्वेशन फाइंड करना है उसका। तो देखिए इसका हम लोग सेंटर कैसे फाइंड करेंगे, तो इसको हम लोग इक्वेशन वन लेट कर लेते हैं। अब यहाँ पर लिखेंगे we know that, we know that the general equation of circle, compare करके भी निकाल सकते हैं। We know that the general equation of circle क्या होता है बताइए, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c equal to zero. ये इक्वेशन हो गया टू। और इस दोनों इक्वेशन को कंपेयर कर दीजिए। लेकिन on comparing equation one and two we get, देखिए क्या हो जाएगा। देखिए कंपेयर किसको करना है, एक्स कॉफिशिएंट को और वाई के कॉफिशिएंट को। देखिए तो यहाँ पे एक्स का कॉफिशिएंट यहाँ पे कितना है, देखिए टू जी है, यहाँ पे एक्स का कॉफिशिएंट कितना है माइनस फोर। तो हो जाएगा देखिए टू जी इक्वल टू हो जाएगा माइनस फोर। तो यहाँ से जी का वैल्यू कितना हो जाएगा माइनस फोर अपॉन में टू, कैंसिल कीजिए। तो यहाँ से जी का वैल्यू हो गया माइनस टू।
ओके, जी का वैल्यू कितना हो गया, माइनस टू हो गया। आगे देखिए एंड देखिए वाई का ऑप्शन को कंपेयर किए तो देखिए टू एफ इक्वल टू कितना हो जाएगा, टू एफ इक्वल टू हो जाएगा माइनस सिक्स। तो यहाँ से एफ का वैल्यू कितना हो जाएगा माइनस सिक्स अपॉन में टू, कैंसिल कीजिए तो हो जाएगा माइनस थ्री। तो एफ का वैल्यू हो गया माइनस थ्री। ओके, जी और एफ का वैल्यू निकल गया। अब यहाँ से देखिए लिखेंगे देयरफॉर सेंटर, सेंटर कोऑर्डिनेट क्या होता है, minus g comma minus f होता है, तो हो जाएगा माइनस जी का वैल्यू कितना, जी का वैल्यू कितना है minus two comma minus f का वैल्यू कितना है माइनस थ्री। ओके, तो यहाँ से फाइनली देखिए सेंटर क्या हो जाएगा हम लोग को, माइनस माइनस हो जाएगा टू कॉमा ये थ्री हो गया, तो इसका सेंटर क्या हो जाएगा टू कॉमा थ्री हो गया। ओके, तो यही सेंटर हम लोग को हो जाएगा, जो रिक्वायर्ड इक्वेशन, जो रिक्वायर्ड सर्कल का इक्वेशन हम लोग फाइंड करना है उसका भी सेंटर यही हो जाएगा दोस्तों। अब देखिए दोस्तों हम लोग कह रहा है कि ये जो सर्कल जो है जिसका हम लोग इक्वेशन निकालना है वो वाई एक्सिस को टच कर रहा है। देखिए यहाँ पे ये है एक्स एक्सिस और ये है वाई एक्सिस, और सर्कल जो है मतलब वाई एक्सिस को क्या कर रहा है टच कर रहा है। तो ये सर्कल मान लीजिए कुछ इस तरह से जाएगा, ये एक्स एक्सिस और ये है वाई एक्सिस, तो इसका हो गया सेंटर। सेंटर कोऑर्डिनेट हम लोग हम लोग को निकला है टू कॉमा थ्री। तो देखिए यहाँ से इसको हम लोग ज्वाइन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा रेडियस हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा इसका रेडियस हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, ये है एक्स कोऑर्डिनेट, एक्स का वैल्यू कितना हो गया थ्री, यानी कि रेडियस हम लोग को यहाँ से मिल गया टू मिल गया। ओके, तो देखिए सेंटर हम लोगों को मिल गया टू कॉमा थ्री और रेडियस हम लोगों को मिल गया, रेडियस कितना मिल गया टू मिल गया। तो हम लोग सर्कल का इक्वेशन हम लोग फाइंड कर सकते हैं किससे, सेंटर रेडियस फॉर्म से। तो लिखेंगे we know that, we know that centre radius form क्या होता है, एक्स माइनस एच का होल स्क्वायर प्लस ये वाई माइनस के का whole square equal to R का स्क्वायर। ये देखिए ये एच है और ये क्या है के है। सेंटर कोऑर्डिनेट क्या होता है एच कॉमा के होता है। तो देखिए हो जाए एक्स माइनस एच कितना है टू का होल स्क्वायर प्लस ये वाई माइनस थ्री का whole square equal to R का स्क्वायर, तो आर कितना है टू है, तो टू का स्क्वायर हो जाएगा। अब इसको सॉल्व कीजिए, फाइनल इसका आंसर आ जाएगा। देखिए यहाँ पे a minus b equals a square plus b square minus two a b करें तो टू टू जाए four x plus a square plus b square minus two a b करेंगे तो सिक्स वाई इक्वल टू हो जाएगा फोर। आगे देखिए तो x square plus y square minus four x minus six y, देखिए फोर और नाइन हो जाएगा थर्टीन इक्वल टू फोर। आगे देखिए तो x square plus y square, ये minus four x minus six y plus thirteen plus four को लेफ्ट में लाई तो हो जाएगा minus four equal to zero. ये रिक्वायर्ड इक्वेशन दोस्तों हम लोग को हो जाएगा x square plus y square minus four x minus six y plus four sorry sorry plus nine equal to zero. तो यही दोस्तों हो गया उस सर्कल का इक्वेशन जो इस इक्वेशन इस सर्कल की क्या है, कंसेंट्रिक है, सर्कल क्या है, कंसेंट्रिक है और साथ में क्या है, वाई एक्सिस से वाई एक्सिस को टच कर रहा है। तो I hope दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कहीं भी डाउट हो दोस्तों कमेंट जरिए पूछ सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगे, मेरे पढ़ाने का तरीका दोस्तों आप लोगों को पसंद आए तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।